हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं शैलेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं आपके अपने चैनल Agri Knowledge Plus पर। दोस्तों, आज बहुत खुशी की बात है, जिस भर्ती के लिए आप लोग काफ़ी दिनों से वेट कर रहे थे उसका विज्ञापन आठ छः दो हज़ार बाईस को शाम को जारी कर दिया गया है। और इसका जो रजिस्ट्रेशन है दोस्तों, आज से नौ छः दो हज़ार बाईस से प्रारंभ हो रहा है। फीस जमा करने की तिथि भी आज से प्रारंभ हो रही है और साथ ही साथ पंजीकरण की अंतिम तिथि तीन सात दो हज़ार बाईस और ऑनलाइन शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि छः सात दो हज़ार बाईस रखी गई। वहीं पे फॉर्म को फाइनल सबमिट करने की लास्ट डेट नौ सात दो हज़ार बाईस रखी गई है। आइए हम बात करते हैं इससे जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में, जिससे कि दोस्तों आप लोग फॉर्म आसानी से भर पाएँ और उसमें कोई त्रुटि ना हो। साथ ही साथ हम लोग जानेंगे किस विषय में कितने पदों के लिए विज्ञापन जारी हुआ है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड प्रयागराज के द्वारा विज्ञापन संख्या जीरो एक दो हज़ार बाईस के माध्यम से प्रदेश के सहायता प्राप्त अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक के रिक्त पद तीन हज़ार पाँच सौ उनतालीस पदों के विषयवार वर्गवार बालक बालिका संस्था हेतु अनारक्षित एवं आरक्षित श्रेणीवार रिक्तियों एवं विवरण सारणी संख्या जीरो एक में दिया गया है। इसके सापेक्ष चयन हेतु भारत के नागरिकों से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। दोस्तों तीन हज़ार पाँच सौ उनतालीस पदों के लिए विषयवार ये दोस्तों विज्ञापन जारी किया गया है। वैसे कैंडिडेट्स को उम्मीद तो ज़्यादा से थी, लेकिन ये विज्ञापन जो आया है वो काफ़ी कम पदों के लिए ही जारी हुआ है। कुछ यहाँ पे महत्वपूर्ण निर्देश दिए गए हैं, आप लोग विज्ञापन डाउनलोड कर लेंगे और इसे भली बात पढ़ लेंगे, जिससे कि फॉर्म भरने में कोई त्रुटि ना हो। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे दिया गया अभ्यर्थियों द्वारा चयन बोर्ड की वेबसाइट पे जाना है, वहाँ से आवेदन किया जाएगा। इसके अतिरिक्त अन्य किसी माध्यम से प्रेषित किया आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। ठीक है, आगे क्या दिया गया है, तीन नंबर पे प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक संवर्ग के प्रत्येक विषय के सापेक्ष एक ही आवेदन स्वीकार किया जाएगा, यद्यपि एक से अधिक विषय में पृथक पृथक आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, यदि आप दो विषयों से स्नातक हैं तो दोनों विषयों के लिए पृथक पृथक आवेदन कर सकते हैं। विज्ञापित जो विज्ञापित पदों की संख्या घट अथवा बढ़ सकती है, अधिसूचना संख्या ये है। और आगे हम बढ़ते हैं, यहाँ पे भाषा संबंधी जो प्रश्न पत्र है उसी भाषा में होंगे तथा हिंदी का प्रश्न पत्र हिंदी में होगा, संस्कृत का प्रश्न पत्र संस्कृत में, अंग्रेजी का प्रश्न पत्र अंग्रेजी में तो उर्दू का प्रश्न पत्र उर्दू में होगा। ये तो सभी लोगों को पता है। किसी भी आरक्षण का लाभ उत्तर प्रदेश के निवासी के लिए अनुमन्य है। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ई डब्ल्यू एस के अभ्यर्थियों के लिए दस प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान है, आप लोग देख पा रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे परीक्षा संबंधित दिया गया है कि वहाँ पे आप लोग कंप्यूटर या किसी भी इंटरनेट डिवाइस या कुछ भी आप लोग वहाँ पे यूज नहीं कर सकते, उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। और यदि फॉर्म भरने में या भी कोई आप लोगों को अन्य समस्या होती है तो नीचे नंबर यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर दिए गए हैं, इस पर आप लोग बात कर सकते हैं। यहाँ पे फॉर्म भरने के बारे में बताया गया है, ये आप लोग देख पाएंगे। और आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं।
यहाँ पे संबंधित लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम ऑनलाइन आवेदन करने हेतु पूर्ण निर्देश, सामान्य निर्देश उपलब्ध सभी पदों के सापेक्ष न्यूनतम शैक्षिक अर्हताएँ आदि महत्वपूर्ण सूचनाएं चयन बोर्ड की वेबसाइट पर उपलब्ध हैं। ठीक है, सिलेबस इत्यादि जो है आप लोग इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके वहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पे कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन, फीस भुगतान और फॉर्म सबमिशन के बारे में जानकारी दी गई। प्रथम चरण पे आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद फीस आपको सबमिट करनी है, उसके बाद आप लोगों को फाइनल फॉर्म सबमिट करना है। ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे रजिस्ट्रेशन फॉर्म में अपनी व्यक्तिगत सूचनाएं तथा नाम, पिता पति का नाम, माता का नाम, जन्मतिथि, लिंग, जेंडर, वैवाहिक स्थिति, नागरिकता, राज्य के निवासी, क्षैतिज आरक्षण संबंधी विवरण एवं स्वतंत्रता संग्राम सेनानी एवं भूतपूर्व सैनिक, दिव्यांगता ईडब्ल्यूएस यदि हो तो उसका विवरण, श्रेणी, आरक्षित, अनारक्षित, मोबाइल नंबर, ईमेल पता, अनिवार्य शैक्षिक योग्यता का विवरण आदि अन्य प्रासंगिक सूचनाएं भरनी होंगी। ठीक है, सेकेंड स्टेप में आप लोग शुल्क का भुगतान है। उसके बाद यहाँ पे फीस के बारे में दोस्तों बताया गया है कि अनारक्षित और सामान्य के लिए जो फीस रखी गई है सात सौ और पचास रुपये ऑनलाइन शुल्क, यानी कि कुल सात सौ पचास रुपये आपको देना होगा। ई डब्ल्यू एस के लिए चार सौ पचास है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए सात सौ पचास है। वहीं पे अनुसूचित जाति के लिए भी चार सौ पचास है, अनुसूचित जनजाति के लिए दो सौ पचास रखी गई है। तृतीय चरण में क्या करना है दोस्तों, फॉर्म को फाइनल सबमिट करना है। फोटो के बारे में यहाँ पे बताया गया, अभ्यर्थी को अपना रंगीन फोटोग्राफ 3.5 सेंटीमीटर चौड़ा तथा 4.5 सेंटीमीटर लंबा तथा हस्ताक्षर 3.5 सेंटीमीटर चौड़ा तथा 1.5 सेंटीमीटर लंबा जेपीजी फॉर्मेट में स्कैन करके अपलोड करना होगा। फोटो हस्ताक्षर के स्कैन किए हुए इमेज की साइज 5 केबी से 30 केबी के मध्य होनी चाहिए। अभ्यर्थी का रंगीन फोटोग्राफ निम्न मानकों के अनुरूप होना चाहिए। फोटो का आकार 35 एम एम यानी कि 1.4 इंच इंटू 1.75 इंच का होना चाहिए। फोटो लगभग 70% भाग से चेहरा दिखना चाहिए। फोटो बहुत दूर से खींची गई न हो। फोटो में चेहरा बहुत छोटा न हो। चेहरे की पूर्ण छवि स्पष्ट देखनी चाहिए। चेहरे पर अत्यधिक चमक अथवा छाया नहीं होनी चाहिए। चश्मा पहनने की दशा में आंखें साफ देखनी चाहिए और शीशा रंगीन नहीं होना चाहिए। ये सब चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। तो आप लोग ये जो निर्देश दिए गए हैं एक बार पढ़ लेंगे, उसके बाद आप लोग को आवेदन करना है। और आयु की बात की जाए तो 1 जुलाई 2022 को 21 वर्ष से कम ना हो। अर्हता और उसके बारे में अन्य चीज़ें नीचे शैक्षिक विवरण नीचे दिया गया है, जो कि आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं। यहाँ पे वेतन मान दिया गया है चवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ। पे लेवल जो है सेवन ग्रेड पे पे आप लोगों को वेतन मिलेगा। ग्रेड पे जिसका जो है छियालीस सौ रुपये रखा गया है, जो कि आप लोग जानते हैं। यहाँ पे भूतपूर्व सैनिक एवं विकलांगता के लिए जो आरक्षण की बात की गई उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है।
परीक्षा केंद्र सभी जनपद मुख्यालयों पर केंद्रों का निर्धारण किया जाएगा, यानी कि जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर इसके सेंटर सभी जगह लगेंगे। भर्ती प्रक्रिया के बारे में बताया गया। लिखित परीक्षा समयावधि प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक पद के लिए चयन हेतु अभ्यर्थियों के लिए विषयवार आधारित सामान्य योग्यता की एक लिखित परीक्षा होगी, जिसमें 500 अंकों का एक प्रश्न पत्र होगा। प्रश्न पत्र में कुल 125 प्रश्न होंगे, प्रत्येक चार अंक का प्रश्न होगा, सभी प्रश्न अनिवार्य होंगे। ठीक है, पिछली बार क्या था दोस्तों, जो तदर्थ शिक्षक थे उनके लिए कुछ नंबर जो थे वो उनको वेटेज दिया गया था, इसलिए उसका पूर्णांक कम कर दिया गया था और बाकी नंबर उनके वेटेज में बढ़ाए गए थे। लेकिन अब की बार ऐसा नहीं है। 500 नंबर की एक परीक्षा होगी जिसमें 125 प्रश्न होंगे और प्रत्येक प्रश्न चार अंक का होगा। आप लोग ध्यान रखेंगे। ठीक है, समय अवधि की बात की जाए तो दो घंटे का समय होगा। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, ये तो यहाँ पे आप लोग पढ़ पाएंगे। चयन हेतु मेरिट लिखित परीक्षा के आधार पर अभ्यर्थियों द्वारा प्राप्त अंकों के आधार पर प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक के चयन हेतु उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड नियमावली 1998 के नियमानुसार बारह आठ के अनुसार विज्ञापित रिक्तियों की संख्या के अधिक यानी किंतु पच्चीस प्रतिशत से अनधिक की समेकित पैनल लिस्ट मेरिट के अनुसार तैयार की जाएगी। ठीक है, संस्था आवंटन के बारे में यहाँ पे बताया गया है। अभ्यर्थी हेतु सामान्य अनुदेश, कुछ और भी नीचे कुछ चीज़ें दी गई हैं, आप लोग इसे पढ़ लेना एक बार। प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक एवं प्रवक्ता पद की परीक्षाएं अलग अलग तिथियों में संपन्न होंगी। पात्र अभ्यर्थी दोनों पदों हेतु अलग अलग आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण अनुदेश, यहाँ पे कुछ अनुदेश दिए गए हैं, आप लोग पढ़ सकते हैं। और आवेदन से पूर्व अभ्यर्थियों द्वारा महत्वपूर्ण निर्देश यहाँ पे कुछ दिए गए हैं। उत्तर प्रदेश के आरक्षित श्रेणी के सभी अभ्यर्थी आवेदन में अपनी आरक्षण श्रेणी, जो आरक्षण श्रेणी है वो अवश्य अंकित करें। ठीक है, ऐसे अभ्यर्थी सामान्य श्रेणी के माने जाएंगे। महिला अभ्यर्थियों के मामले में पिता पक्ष से निर्गत जाति प्रमाण पत्र, यानी कि जो आरक्षित श्रेणी के हैं उन्हें अपना कास्ट सर्टिफिकेट जो है वो यहाँ पे लगाना होगा। यहाँ पे दिव्यांगजन खेलकूद प्रतियोगिता इत्यादि के बारे में बताया गया है, जिनके पास सर्टिफिकेट वो अपना सर्टिफिकेट लगा सकते हैं। अब नीचे हम बात कर लेते हैं, यहाँ पे अनुसूचित जनजाति के लिए जाति प्रमाण पत्र का प्रारूप यहाँ पे दिया गया है। अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए यहाँ पे प्रारूप दिया गया है।
ये यहाँ से दोस्तों आप लोग देख पाएंगे कि सारणी संख्या जीरो एक प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक बालक वर्ग, बालक वर्ग में जो वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई है। इंग्लिश के जो पद हैं, इंग्लिश के लिए जनरल में दो सौ पचहत्तर, ओबीसी के लिए एक सौ छप्पन और एससी के लिए उन्यासी पद यहाँ पे दिखाए गए हैं। यानी कि टोटल जो पद हैं इंग्लिश के लिए वो दोस्तों कितने हैं, वो पाँच सौ, पाँच सौ ग्यारह पद। हिंदी में दो सौ चौरानबे जनरल है और ओबीसी के एक सौ पच्चीस, एससी के नवासी और एक पद एसटी के लिए टोटल पाँच सौ नौ पद हैं। गणित के लिए दो सौ छियानबे, एक सौ सैंतालीस ओबीसी, पैंसठ एससी और एसटी जीरो है, यानी कि टोटल पद पाँच सौ आठ हैं। सामाजिक विज्ञान एक सौ छप्पन, ओबीसी एक सौ तीन, एससी सतहत्तर और एक पद जो है वो किसके लिए है, एसटी के लिए है। इसी प्रकार अन्य विषयों के भी दिए गए हैं, आप लोग देख पाएंगे। और कृषि की बात की जाए, कृषि में तेईस पद जो हैं वो जनरल के लिए हैं, पंद्रह पद ओबीसी के लिए हैं, आठ पद एससी के लिए हैं, आठ पद एससी है और एक पद एसटी के लिए है। टोटल पद फोर्टी सेवन है एग्रीकल्चर में, ठीक है। इसी बार टोटल वैकेंसी जो यहाँ पे दी गई है बत्तीस सौ तेरह है बालक वर्ग के लिए। और अन्य की बात की जाए, ये बालिका वर्ग के लिए यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे इंग्लिश में जन इंग्लिश में जनरल के छत्तीस पद हैं, ओबीसी के छः हैं, एससी चार है, एसटी जीरो है, टोटल छियालीस है। हिंदी तैंतीस है, ओबीसी तेरह है, एससी दो है, सॉरी गणित में सत्रह, ओबीसी दो, एससी छः और एसटी जीरो है। इसी प्रकार सभी पदों के बारे में यहाँ पे दिखाया गया है। एग्रीकल्चर का दोस्तों यहाँ पे बालिका वर्ग में एक भी पद नहीं है। आगे बढ़ते हैं, टोटल तीन सौ छब्बीस पद हैं बालिका वर्ग में, ठीक है। यहाँ पे योग्यता के बारे में दिखाया गया है, जो शैक्षिक अर्हताएँ हैं उनके बारे में यहाँ पे यहाँ पे निर्देश दिया गया है। प्रशिक्षित स्नातक जो शिक्षक होते हैं दोस्तों वो कक्षा नौ दस के लिए शिक्षक होते हैं, ठीक है। हिंदी के लिए अर्हता है, गणित के लिए दी गई है, गृह विज्ञान के लिए दी गई है, उर्दू के लिए है, अंग्रेजी के लिए है दोस्तों, संस्कृत के लिए यहाँ पे दी गई है, वाणिज्य, कृषि, कृषि में बीएससी कृषि प्रशिक्षित एवं बीएड या अन्य समकक्ष डिग्री अनिवार्य है, ठीक है।
यहाँ पे वरीयमान या अधिमानी अर्हता, अधिमानी अर्हता में दोस्तों क्या रखा गया है, बीएड, एमएड, पीएचडी एवं किसी राष्ट्रीय स्तर की खेलकूद प्रतियोगिता में राज्य स्तर की टीम के माध्यम से भाग लेने का प्रमाण पत्र। ठीक है, अगर ये चीज़ें हैं तो उनको वरीयता दी जाएगी। इसी प्रकार सभी विषयों के यहाँ पे अर्हताओं के बारे में दिखाया गया, जो कि आप लोग विज्ञापन में देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे विकलांग स्वतंत्रता संग्राम सेनानी और आश्रित एवं भूतपूर्व सैनिकों के आरक्षण के संबंधित जो संशोधन हुआ है उसके बारे में यहाँ पे कुछ दिया गया है। ये लोग यहाँ से भली बात पढ़ के और समझ सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, आज के सेशन में यहीं तक। आगे हम कोई महत्वपूर्ण खबर होगी तो आपके सामने हम हाजिर होंगे उस महत्वपूर्ण खबर के साथ। Thank you, thanks for watching.